तो खुद के एंपलोईज हैं, उनको भी पेबर नहीं पता होता काड़ीगा तो आइडिया ऐसा है जी कर दो यहाँ पे नहीं होता हूँ तो बाकी वर्ल में भी और इंडिया में भी डेली या बॉमबे में स्टीट आठ का बहुत अमेजिंग कलचर है तो स्टीट आठ के थूरू वो सोशल मेसेज़ेस कनवे करते हैं चाहे वो वार से रेलेटेड है या गवर्मेंट से रेलेटेड है या कुछ भी तो अब टाइम पर जैसे मैं बाहर नहीं जा सकता था घर पर ही था तो मुझे ऐसा लगा कि आर्ट तो है मैंने सीखा नहीं लेकिन मुझे शौक है इस चीज का तो मुझे लगा कि अपना अपने घर वापिस आएंगे तो एक होप उन सब के दिलों में जगाने के लिए मुझे लगा कि होप ही हमें लिखना चाहिए और एक जैसे आप देखेंगे कि आँखों में एक थोड़ी सी उमीद है और मास्क भी पहना हुए मास्क के साथ एक मैसेज जा रहा है कि हम सब लो मुझे लगता था कि यह सिरफ मेरी जरूरत है मेरा अंदर का आर्टिस कह रहा है कि यार यह बना के आओ नहीं कमुनिटी को यह आर्ट मुझसे जादा चाहिए वो मेरे पास आए लोग जो क्रॉस कर रहे थे घूम रहे थे हमारे आसपास नेबर्स हैं जो उन्होंने बोला क कि आप बाकियों पर भी क्यों ना बनाऊ हो ना मैं कि यह तो प्राइवेट प्रॉपर्टी है सब पर नहीं कर सकते तो दे अलाव मी कि लोग आके इस लाइक डोनेशन के वो अपना गिराज का डोर या अपनी वॉल मुझे डोनेट कर रहे हैं तो स्प्रेड दिस पॉजिट आप यह चीज और फेलाएं कि कि एक निभरटिसमेंट और सोशल मीडिया है उन लोगों के लिए मैंने पूछा कुछ स्ट्रीट ओकर से कि अगर आप आपको अंग्रेजी नहीं आती पड़नीत ओक आपको समझ में आ रहा केते जी हमें बिल्कुल समझ में आ रहा है और हम जब भी यहां से गुजरते हैं हमें यह देख के बहुत अच्छा लगता है और हमारे माइंड में एक positivity आती है और एक message आता कि हमें मास्क पहनना है